हलो गाईज, वेलकम टू अजीव आईएस, मैं नेम ही जाईश मेठी, इस वीडियो में हम 28 फरवरी 2020 के दा हिंदू एडिटोरियल एले से शुरू करेंगे, चलिए शुरू करते हैं हमारे पहले आर्टिकल से, देखो पहला आर्टिकल जो हमारा है वो है वायरस के उपर, दू कि देशों में भी बहुत ही तेजी से की नंबर भड़े है, चाइना में इसको काफी हत्ता काबू पा लिया गया है, एक खुशी की बात है, लेकिन इरान में देखा जा रहा है, कि बहुत तेजी से ये संक्या भड़ रही है, साथ दिन के अंदर अंदर 20-27 से 200-200 तक ये पह इसी के लिए, दूसरा जो आर्टिकल है वो हमारा हो, बिलीफ एंदी केंडल सो शहीन बाग, ये पॉलिटिक्स की उपर हो ये हम पढ़ते नहीं है, ब्राउनिंग इस्ट आधार नो स्टैन अप परफॉंबर इन वेलफेर डिरिवरी, ये हमारे में आर्टिकल है जो हम पढ रही है, वो पेड़, वो ट्रीज, वो फोरेस्ट, जो हमारे जीवन को एक नहीं दिशा हर रोज परदान करते थे, जो हमारी एक सबसे बड़ी जवरत थे, उनको ही हम नुक्सान पहुंचाते जा रहे हैं, अगर आप कहते हो कि वेस्टन घाट्स, इंडिया की नेचुरल हे हेरिटेज का क्राउन ज्वेल है, क्राउन ज्वेल जो राजा के मुकूट होता है, उसमें जो ज्वेल होता है ना, डायमेंड वगरा कुछ भी उसको क्राउन ज्वेल, तो वेस्टन हाट्स को इंडिया की नेचुरल हेरिटेज का क्राउन ज्वेल माना जा रहा है, तो इस् एक बार मैं आपको मैप में दिखा देता हूं यह है आपके सामने इस्ठंगाट्स ठीक है बड़ा वाला मैप उपर देख सकते हो नीचे जो है वह मैं बिल्कुल मैंने इस्टर्ण साउधन लिया है जिसमें आप देख सकते हैं कि कौन-कौन से राज्य में फैला हुआ इस्ठ गास्ट वह बेसिकली महराष्टर में और एधार करनाटका में इधार फैला हुआ है ठीक है यह आपके वैस्टरंगाट्स है यह आपका वैस्टरंगाट्स है ठीक मैंस्टरंगाट्स मैंने आपको बता दिए मैं में हमने देख लिए जान वे लिए त् produced a call आरं श्वे से पर पहले ही बहुत समश्यारी क्लाइमेट चींज की वजए से जिसका भारी नुकसान कर ला को जहिलना पड़ रहा है इस चंगार्ट के मैं बात करूँ तो यह बाइव डायो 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 सिटी हमको प्रदान करते हैं और ट्रीज जो आज की समय सब जदा मरी जवरत पूरी कर रहे वह स्टोरिंग एनरजी कार्बन कैप्चर वह कर लेते हैं वह बहुत अच्छा रोल है जो हम इतना प्लूशन कर रहे हैं उसको कैप्चर करने का काम कौन करता कार्बन सिंक कौन है हमारे लिए ट्रीज फोरेस्ट तीन हजार से जदा प्लाट स्पीसीज यहां पे हैं ज यह बारे में अपने जोगरफिम में पड़ा होगा और जरूरी है कि मैनी एनिमल्स इंक्लूइंग टाइगर्स एन अलिफैंस एंस फोर्ट कॉट्वरेस्ट एंस दिस कंतिनियर इस देखो चार सो बठीश इस इसमें पाई जाती है डिस कंतिनियूस है वेस्टंगर्स पूर क्क comum कर्late कैँ क्लाइमेट को भी देखा लाखों लोगों को फॉरेस्ज्ट प्राइश्ट इको शिस्टम प्रवाइड करते हैं और इतने सारे फंक्शन kस ये देख करते हैं कि क्लाइमेट को भी मोडूलेट करते हैं मोडूलेट कैसे मोडूलेट मतलब संभालना सामन जश्य बैठाना क्लाइमेट चेंज इसकदर हो रहा है कि मोंसून का पता नहीं चल रहा है बारिश का बात यह तली जाती है इसकी कोई भी जुह जानकारी धंक से नहीं मिल पा रही है तो हमारा सबसे और क्लाइमेट चेंज का सॉलुशन एक है कि ट्रीज ट्रीज को मोडूलेट कर सकते हैं दैवर्स इस बाइवडिटी ऊस्टेर कर सकते हैं सस्टेिन अंट चाप्रवाइड की मेंकि मतलब आप पानी पी रहे हो जो स्वच वह आपकी पीडी पी पाएगी कि नहीं पी पाएगी क्या उत्रा पानी बचेगा क्या उतनी स्वच्छता उसमें रहेगी यह सस्टेनिबलिटी होती है नई रिसर्च फाइंडिंग्स आई है जिन में पता लगा कि इस्थन गाट्स को बहुत बड़ा खत्रा क्लाइमेट चेंज से जहलना पड़ रहा है और टेमप्रेचर वेरियेशन बहुत बड़ी चिंता का विशह है एननुवल एवरेश टेमप्रेचर में जो डिस्रप्शन आ रहा है इसकी वजह से ना केवल बारिश घट रही है बलकि इनकी फोरेस्ट क जो productivity वो भी घट रही है और productivity जो एक तो carbon store करने की है वो सबसे ज़्यादा इस चीज़ पैसर पर देखो Amazon Forest अबराजील के कितना carbon capture कर लेते हैं और जब वो जलते हैं तो carbon छोड़ देते हैं तो हम अपने ही जो पेड़ हैं जो हमारी जिन्दीगी का एक बहुत बड़ा आधार है उनको ही हम climate change की वज़े से मारने की कोशिश कर रहा हूं को ही मिटाने की कोशिश कर क्योंकि देखा यह गया कि साल में जो सबसे सूखा समय आता है उसमें rainfall पूरी तरीके से खतम हो जाती है seasonal temperature भढ़ रहा है plant species रिडियूज हो रही है ट्रीज की जगह हब्स आ रही है हब्स warm temperature में हर्ब्स आने लग जाते हैं घास फूस आने लग जाते हैं तो यह दिक्कते सामने लाते है इस्टंगाट्स जिनके बीच में से गोदावरी और कृष्णा गुजरती नदिया जब इस्टंगाट्स बिल्कुल डिसिपियर हो जा पता है इंडिया का commitment अंडर पैरिस एग्रिमेंट लों क्लाइमेट चेंज की धाई से तीन बिल्यान टनका अडिशनल कारबन सिंग को बनाएगा हमारे पास ओल्रेडी जितने पेड हैं उतने पेड हम और लगाएंगे उतने लगाएंगे जितने की कारबन जो घूम रहा है इनवारेमेंट में उसको सिंक कर सके और कितना डाई से तीन बिल्यान टन का इतना हमको फोरेस्ट ट्रीकवर बढ़ाना है और आप सब को पता है कि प्रोटेक्शन पॉलिसी किस कदर फेल होती हैं तो गार्ड्स जो है वो इस्टक गार्ड्स के मैं बात कर रहा हूं पिछली अपना एरिया खो दिया दो दश्कों में इतना प्रेशर हम इन पर डाल रहे हैं इतना जो प्रेशर हैं को कम करने की जूरत है पती इस तंग गार्ड्स रिसोर्स कम निकालो सेटल्ड एगरिकल्चर को इंसेंटिवाइज करो एक होता आपका स्लेशन बर्ण एगरिकल्चर जो औरोनाचरपदेश में चलता है इसको जूम कल्टीवेशन भी बोलते हैं जिसमें एक समय पर फसल उगाई जाती है खेती की जाती है जब खेती उग जाती है तो उसको जला दिया जाता है ताकि कुछ समय बाद वापस वह उपजाओ हो जाए और जब तक दूसरी जमीन पर जाकि खेती की जाती है इसकी वज़ब है ना केवल प्रेश्ट पैसर पढता है बल्कि रीसोर्सेस में भी कमी आती है इसके अपोजेट्टो तर्स settled agriculture आप जहां है वहीं आप खेती करेंगे साल का हर सीजन में settled agriculture को incentivize करना चाहिए schemes लानी चाहिए ताकि forest fairies को restore किया जाए जो boundaries है fairies, boundary cut गई, लोग घुज गए अंदर पार्क की, national parks की, wild life centuries की boundary नहीं रही पता ही नहीं चल रहा कि इसलिए तो human और animal conflict भढ़ रहा है तो indigenous plant देशी plant और trees species लगाने जरूर है forest fairies में और national commitment को पूरा करो ताकि international climate finance आपको मिल सके और मिलनी भी चाहिए क्योंकि इंडिया की अपनी एक financial capability है उस capability के अनुसारों काम करेगा और international assistance आएगा तो जरूर अपनी policies को पूरा कर पाएगा आईटी खरकपूर International Corps Research Institute इन्हों ने warning दिया कि temperature जिसकादर भढ़ रहा है rainfall जिसकादर change हो रही है हमको अभी अभी urgent steps लेने पड़ेंगे कल की बात नहीं है climate change आज अभी हो रहा है अगर आप गलत फहिम है कि climate change अब होगा ऐसा नहीं है snow पिगल रही है ice melt हो रही है climate change हो रहा है rainfall कम हो रही है temperature बढ़ रहा है इस बार का जो जन्वरी था ना अपना जहां तक मुझे याद है कि जन्वरी 2020 1886 के बाद से सबसे होट जन्वरी था और दीरे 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 साल दर साल रिकोर्ड टूटते जाएंगे हमको तो क्या सर पड़ेगा हम तो AC कूलर में बैठे रहते हैं जो गरीब हैं जो उनको कितना सर पड़ेगा और सबसे बड़ी बात जितना warm temperature होगा उतने हावा में जो है diseases फैलती जाएंगे पैथोजिन्स जो है warm temperature में ज्यादा फैल जाते हैं तो हमको temperature में changes का ख्याल रखना पड़ेगा रेंफोर में changes का ख्याल रखना पड़ेगा ट्री कवर nationally हमको बढ़ाना ही पड़ेगा एक ही इलाज है कितने ही आप जो है कितने ही उसके लिए पेड इसको डॉनल्ड ट्रम ने भी अपनी सहमती दीती कि हाँ वो इसके साथ जुड़े वे तो इन ध्यानक ना प्लिम्स के लिए वन ट्रिलियंड ट्री पूरी दुनिया भर में लगाया जाएंगे वल्ड इक्रमिक फोरम के द्वारे शुरू हुआ था मुझे काफी खुशी हुएगी बाई भर भर कातरी जरूरी है कि अब पहुत ती तटीन घवरफ स्धकर्न में बता दिता हूं देंखरागे देंगों सेयाद्री जो है वेस्टं गार्स को कहते हैं खासकर कि भालाश्वह यह वेस्टन कोस्ट एप इंडिया के बिल्कुल पैरलल होते हैं वेस्टन गाट्स continuous होते हैं मैंने आपको बताया था वेस्टन गाट्स continuous है और इनके जो रास्ते उनसे गुजर नहीं सकते थे पहले हाला की technology इतनी आ गई कि अब जो है आराम से आप इनके रास्तों से गुजर सकते हो और वेस्टन गाट्स में आपको बोरगाट पालगाट थालगाट म इन बादें सुनना तुंग भाद्रा कृष्णा गुदावरी और बहुत सारी ऐसी रिवर्स हैं जो बंगाल में जाती हैं उनका ओरीजिन पॉइंट ओरीजिन पॉइंट वेस्टन गाट्स में वेस्टन गाट्स जो हैं वो बहुत ही एक important ड्रोन निभाते हैं और इसकी इसकी हाइस पीक है अनाइमुडी जिसकी हाइट है करीब 25 सो मीटर और इस्टन गाट्स की सबसे उची जो पहाड़ी है वह महिंद्र गिरी जिसकी हाइट है 1.500 मिटर तो आपको पता चल गया होगा कि वेस्टन गाट्स उचाई में जादा हैं अलिवेशन में और इस्टन इस्टन गाट्स कम है क्योंकि आप डिफ्रेंश देख सकते हैं प्रिम्स के लिए मैं आपको बता दिया एनमोडी वेस्टन गाट्स की हाइस्ट पीक है महिंद्र गिरी इस्टन गाट्स की हाइस्ट पीक है इस्टन गाट्स वेस्टन गाट्स के एलिवेशन के कमपेशन में कम हैं और डिसकंटिन्यूस हैं ठीक है यह चीज है और इस्टंगार्स में राइस सबस्यादा प्रोडूस होती राइस चोकि वहां के लोगों का एक स्टैपल फूड है मलब वहां के लोग जीवनी से चलाते हैं राइस से ठीक है और यह चीज भी धानकना की वेस्टंगार्स सब्सक्राइब चला को कि अब आप अब हमने इसमें पल कोनड़ा रेंज की बात की ती कि जिस पैल कोनड़ा रेंज ने चाड़े छांस किलोमेटर दो दशक में अपने खूद दी है वह साउधर पार्टा रेंज का पला कॉन्डा करनाटका में बिल गडिल रेंज हैं मंने रेंज हो गया हाना तो यह जरूर ही है ठीक है यह इनके जो है नाम आप याद रखेंगे एक कर्रेक्शन में आपको करवा देना चाहता हूं यहां पर कि जो मैंने बताया था कि हाइस्ट जो पीक है इस्टंगार्ट्स की वह महिंद्र गिरी है और उसमें मैंने गिरी की उचाई डेड़ सो नहीं है पंद्रा सो है है लेकिन कम वेस्टंगार्ट्स के तो एक कर्रेक्शन आप कर ले ना माफी देना मुझे इस गलती के लिए चलिए हम आगे बढ़ बात हो यह आधार के देखो आधार पे अगर बात आजाए as a whole अगर specifically आधार की बात आजा तो उसमें भी आप इस आधार का एक्जम्पल कोड कर सकते हैं तो आधार सबसे पहले जो है कैसा कहा गया था यूनिक identification authority of India जिसके दोहर आपका आधार चलता है उसके CEO अजैबूशन पांडे उन्होंने कहा था कि आधार की वज़े से हमको 90,000 करोड की बचत हुई है और बना लिए बीलो पोवर्टी लाइन मैंने देखा है राशांगन दुकानों पर जाज़ा के सामान खरीद रहे हैं अमीर से अमीर लोग जो गरीबों को जो गरीबों को तो मिल नहीं रहा है तो यहां पर जो सरकार ने कहा कि 90,000 को बचत हुई क्या ये वास्ताव में सही है इ क्यों तो इसका मतलब जो है कि वह इंपोर्टेंड नहीं है देखो इंडिया ने पिछले एक साल में थ्री टिलियन रूपीज स्पेंड किया है सेवडेल वेलफेर प्रोग्राम में चाहिए वह पब्लिक डिस्टिबिशन सिस्टम हो चाहिए वह लिक्विड प्रेटॉलियम गैस हो लपीजी हो महत्मा गाने नेशनल रूडल इंप्लियमेंट गारंटी एक्ट हो और इन सम्में जो पैसा है 30-40 परसेंट हो लीकेज में गया लीकेज मतलब वही जिनको घोस्ट और डुप्लिकेट बेनिफिशरी कहते हैं जो वास्तों में उनको बेनिफिट्स नहीं चाहिए लेकिन और फिर भी वह फेक कार्ड बनाके गरीब की जैसे बनके और इन बेनिफिट्स का फैदा उठाते हैं जो बेनिफिट्स गरीब हो के लिए बने वह हैं तो हमने आधार लाके कोशिश कहीती कि अब आधार बनेगा तो पता चल जागा कौन अमीर है कौन स्टम होगा भाई हमियेंगे हम सारे और आघार से मैच करेंगे अच्छा तो टिम बीबी अलसी ओ हुट हो ऊग्या तो देखेंगे तो टुम तो रिजिटर होई नहीं तुमारे कार्ट गोंड़के हमें देख लेंगे की कहां क्उंब कौन सा पैसा कितना लेकिग्श और उ एफिशेंसी तो बहुत तेजी से बढ़ जाएगी यह सब कुछ है हमने सोचा था इंटेंशन काफी अच्छी ती सरकार की अधरकार लाने के मामले में और इसको देखते हैं यूनियन अब जो की लेट अरुन जेटली हैं जो की स्वर्गवासी हैं उन्होंने इस आधार बिल को नाम दे दिया था टार्गेटेद डिलीवरी फैनेंशल अधर सब्सीडी बेनिफेंट से सर्विसीज बिल और इन्होंने क्लियर कर दिया था कि आधार का जो प्राइमरी अगर इकलो कि प्रेसिडेंट्म यह है सब्सक्राइब का करदयार इस वज़े से आदार को मनी बिल के तोर पर पेश करने कोशिश की ताकि आदार बिल जो है वह पास हो जाए और आदार का दिल्ली जल्दी आए इस पर इस टेडी हुई तो यहां पर प्रोफेसर मुली धरेन उन्होंने देखा कि कोई भी इंपक्ट पर नहीं पड़ा क्योंकि यह चारखंड में किया 15 बैंटम इस कंट्रोल ट्राइल के तोर पर किया रेंडमाइस कंट्रोल ट्राइल क्या है बेसिकली रेंडम लोगों को यहां प एक्सपरिमेंट किया जाता है और यह स्टेडी जो है इसका तरीके से हुई थी इसमें दो तरह के गुरूप बाट गए एक गुरूप में वह लोग ते जिन्नों ने आधार कार्ड है दूसरा जिन्नों के पास आधार कार्ड नहीं है पहले तरीके से राशन वो ले रहे है तो फिर कंपेरिजन किया गया कि दोनों में फायदा किसको हो रहा है तो श्टडी नहीं यह देखा कि जो आधार वाले जो लोग हैं उनको कोई बेनिफिट नहीं हो रहा और कोई लिकेज भी रिड्यूज नहीं हो रही उल्टा यह देखा गया कि घोस्ट और के पास लग रहा है यह जो है एक समश्य है दूसरी समश्य है कि मालो आपने सत्रा पर्षेंट पैसा करके चलो अधार कर बनवा भी दिया आप अगर बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन के लिए आप पीडियस की दुकान पे कहीं भी जाते हैं आराशन शोप पे जाते हैं वहा आप वन बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन ही गलत हो गया अगर आप वास्तों में गरीब हैं कोई अगर गरीब है और किसी को चाहिए आधार काड़ की जैसे उसको वह नहीं मिल पा रहा तो एक तो डूप्लिकेट लोग तो लही रहे हैं लेकिन जिसको जरुरत है वह तो मिल चाहिए काड़ में एक्सके लिंक नहीं हुआ हूँ गादार कार्ड या तो नाजर कर्ण में नाम गरता गया रहो गया तो यह कुछ प्रब्लम्स हैं पहला तो यह कि कोश्ट बढ़ जाती है दूसरा टाइम खर्च होता है तीसरा ऑफ्हेंटिकेशन नहीं होता एक्सक्लू में तो यह साबीत हो गया कि लिकेज रिडिक्शन नहीं हुआ दस परशेंट जो इन बेनिफिश्री जे उनको नहीं मिला सत्रा परशेंट कोस्ट भी बढ़ गई तो केकल मिला के जो ग्लेम ताकि ना बजाल करोड हमने सवाल आप उठानी सकते और प्रफेशनल मुली धरन की जो टीम है और पूरा उनकी जो यह किया गया है इसे वतार चलता है कि इंडिया की अप्रोच जो है पुलिसी मेकिंग में उसमें कितना फॉल्ट लाइन है एक एक्जामपल यहां बे और दिया जा रहा है कि सब लोग यह पर सोचते थे कि इंडिया की वेलफेट डिलीवरी में सबसे बड़े दुश्मन कौन है घोस्ट और डुप्लिकेट आधार इंको एलिमिनेट कर देगा लेकिन कभी ऐसी सरकार की तरफ से कोशिश नहीं की गई कि आधार की वजह से कितने घोस्ट और डुप्लिकेट अलग लोगों गये कितने लोगों को यहां पर जो वास्तों में लेजिटिमेट हैं जो योग हैं उनको नहीं मिल रहा सरकार ने कभी कोशिश नहीं की माना गया कि आधरकार्ट जो है पूरी दुनिया को पलट देगा और पूरी वेलफेट डिलिवरी से स्ट्रक्चर बदल देगा यह सले माना गया क्योंकि यहां पर हमारे इंटलेक्चल इलाइट कह रहे थे हैं पूलीसी मेकर्स कह रहे थे हैं उन्हें पर भरोसा कर लिया रिसर्च करी जब पता चला कि अच्छा कहानी तो यह है गोस्ट और डुब्लिकेट एलिमिनेट नहीं हो रहें 10% जो है बेनिफि पता है तो यहां पर एक तरीके से सरकार अगर रोबस्ट पाइलेट प्रोजेट के तोर पर अगर रिसर्च कर लेती कि वास्तों में आधार में दिक्कते क्या रही है तो यहां पर जो है बहुत सारी प्रव्ड़म सोल हो जाती क्या लेकिन यह सरकार करेगी जीस्ट की बात दो एक्जामपल आधार और जीस्ट की बात है जीस्ट का एक्जामपल लेकर चलता हूँ मैं देखो एक रशक हो गया जब यहां पर पॉलिस एकनोमिस सोचते थे कि यार स्टेट टेक्सेस को टाओ यह बहुत बड़े दुश्मन इंटरिस्टेट कोमर्स के एक राज्जे से देखो सरकार की इंटेंशन हमीशा साफ रहती और हम कभी भी जो है सरकार की इंटेंशन को क्लेम इसले नहीं करना चाहिए क्योंकि इंटेंशन अब कभी पता नहीं लगा सकते तो हमीशा अच्छा मान के चलो क्योंकि वोटन को दिया है लोगों ने लेकिन आप देखो कि सर दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा हां ट्रेड भड़ा है इंट्रेस्टेट ट्रेड में कफ़ जदा असानी होई है लेकिन इंडिविज्व लेवल में बात करू तो शोप को बिजनिसमेंस को कफ़ जदा दिक्कत आ रही है क्योंकि उनको बिल बन उनको जो है हायर करना किलोमेटर से आगे जा रहा तो आपको बिल बनाना पड़ेगा मुझे यहां नेरे एक जट कितने किलोमेटर ते आएगा तो मैं जरूर बद्दा दूँँ आपको स्टेट को ना होंगा जीस्टी कलेक्शन का पैसा मिल रहा है दो महीन होगे जी स्टेट्स कह रहे है केंदर सरकार से राज्य सरकार कह रही है हमको मारा पैसा दो सब्सक्राइब से कलेक्शन इतना होई नहीं रहा कहां से तो तुमको पैसे तो राज्य सरकार इसी बारों से जीस्टी के साथ जुड़े थे केंदर सरकार के साथ क्योंकि केंदर सरकार ने जीस्टी के टेम पैसे बोला कि जीएश्टी की जीएश्टी मगर कोई नुकसान होता आपको तो हम वो नुकसान जहल के हम आपको कंपंसेशन देंगे राज्य इस वज़े से राज्य हुए थे और अब स्टेट्स को अगर इस तरीके से मना करेंगे तो पूरी इपेंडेंटी उनकी टेकसेस बे और स्टेट्स के पास पैसा नहीं जाएगा तो उनकी फिसकल डेफिशिट बढ़ेगी स्टेट्स की स्टेट्स जो अपनी स्किम्स में इन्वेस्ट नहीं कर पाएंगे तो ट्रेड और जीडिपी के अलग बात है और रिवेन्यू जो स्किम्स होती हैं तीन तरह की होती है एक स्कीम जो होती है जो एक ग्रूप को फायदा करती है और दूसरे ग्रूप को फायदा करती है और दूसरे ग्रूप को फायदा करती है जैसे आपके कोई सबसीड़ी हो गई एक ग्रूप को फायदा करेगी दूसरे ग्रूप को इंप वाली में एक स्कीम होती जो एक को फाइदा बचाती एक को नुकसान पहुचाती है जो आधार वाली तीसरी स्कीम में आती है और ऐसी स्कीम में जो है बहुत उदार लाने के आफशक्ता होती है क्यों क्यों कि आधार के वज़े से बहुत लोगों फाइदा हुआ है मुझे भी काफी आधार कार्ट से काफी आसानी हुए जो मैं आपको भी हुई होगी लगा होगा कि पहले जब हम एक सिम खरीने जाते थे तो एक एक दिन का साथ साथ दिन का प्रोसीजर लग जाथ आता अब पांच मिन में जो है नमबर मिल जाते हैं तो काफी टेक्नलोजी में आसानी होई है और आधार कार्ड की वज़ेसे बहुत अच्छा हुआ लेकिन हमें अच्छा हुआ है जो गरीब हैं जिनको 10% जो लोग है जिनको राशंग नहीं मिल पारा आधार में गलती की वज़ेसे तो हम यह क्यों सोचके बैठ जाए कि आधार सक्सेसफुल है अगर आप सोचलिस्ट माइंड से देखेंगे अगर आप लिब्रल तरीके से देखेंगे तो इंजिनियर तो क्या सोचते हैं कि 9 million लोगों को देखो स्क्रीन पर लिखा हुआ है कि 9 people are denied welfare due to a system error while 9 million are benefited to greater efficiency अगर 90 लाग लोगों को benefit मिल रहा है किसी चीज़ से और 9 लोगों को अगर पीछे चोड़ा जा रहा है तो इंजिनियर की नजरों से या फिर जो हमारे policy जो मेकर से उनकी नजरों से बहुत अच्छा यह हुआ है लेकिन अगर आप सोचलिस्ट वर्ल्ड से और लिब्लिस सोसाइटी के विज़ देखेंगे तो कुछ भी लोगों को अगर उनका जो हकिकी चीज़ें नहीं मिल पाती तो इसका मतलब यहां पे बहुत गलत हो रहा है और हमने जो है कितने ही लोगों को इसमें पाइदा पहुचा लिया हो लेकिन कुछ लोगों को गलत हुआ तो इंजिनियर का जो वर्ड व्यू है जो पॉलिसी मेकर्स का जो वही चीज़ें जो अपने अब तक पढ़ी होंगी न्यूस्पेपर में चीफ डिफेंस स्टाप के बारे में आप अब तक सब कुछ जो भी पढ़ा हो जान लीजेगा और आपको नहीं पता तो मैं वाजी रहा मैं आपके जो है कमेंट बोक्स में जो अलग-अलग कोचिंग ही हमको साउथ सुदान में एक पीस एग्रिमेंट हुआ पीस एग्रिमेंट यह हुआ कि देखो साउथ सुदान जो है वो सुदान से 2011 में अलग हुआ था यंग-एस्ट ये नेशन है वर्ल्ड का और इसमें दो तरह के लोग रहते न्यूएर और दिन का कम्यूनिटी दोनों साउथ सुदान से और साउथ सुदान यंग-एस्ट नेशन है सुदान से लग हुआ था 2011 में ठीक है गाइस ये थी है मारी वीडियो थैंक्स वर वाचिंग जैहिन गोड ब्लेस यूवल